मिश्र में खुदाई के दौरान पूरा तत्तो विदों को दुनिया की सबसे पुरानी बियर बनाने वाली फैक्टरी मिली ये फैक्टरी करीब 5,000 साल पुरानी बताई जा रही है इसका पता डक्षनी मिश्र में अमेरिका और मिश्र के पूरा तत्तो विदो ने लगाया है ये फैक्टरी प्राचीन मिश्र के सबसे प्रमुख पूरा तत्तो इस्थानों में शुमार एक स्थान पर मिली है माना जा रहा है कि ये फैक्टरी दुनिया की सबसे पुरानी बियर फैक्टरी हो सकती है एक शीर से पुरातत्तो अधिकारी ने बुद्वार को इसकी जानकारी दी है प्राचीन वस्तूओं की सरोच परिशद के महासचिव मुस्तफा वजीरी ने कहा है कि ये फैक्ट्री नील नदी के पश्मी में प्राचीन कब्रिस्तान एबिडोज में मिली है जो दक्षनी कोहिरा से 450 किलोमीटर तूर है उन्होंने कहा है कि फैक्ट्री किंग नार्मेर के शित्र में स्थित है जिने पहले बंशकाल 3150 इसापूरु से 2613 इसापूरु के शुरबात में प्राचीन विश्र के एक ही करण के लिए जाना जाता है वजीरी ने कहा है कि पूरा तुत्तो विदो को आठ इकाया मिली है प्रतेक इकायी 20 मीटर लंबी और 2.5 मीटर चौड़ी है खुदाई के दौरान इसमें मिट्टी के लगभग 40 बरतन मिले है जो बियर के उत्पाद के लिए अनाज और पानी के मिश्र को गर्म करने के काम आते होंगे इस संयुक्त अभ्यान की सह अध्यक्षता न्यू यॉर्क विश्र विद्याले के पूरा करने के लिए इस इलाके में ये फैक्ट्री लगाई गई होगी उन्होंने कहा है कि पूरा तत्तो विदों को ऐसे सबूत मिले हैं जो प्राचीन मिस्टर के बली प्रताओं के दौरान बियर के इस्तमाल को दर्शाते हैं प्राचीन वस्तूं से संबंदिद मंतुराले ने कहा है कि ब्रिटन के पूरा तत्तो विदों ने सबसे पहले 1900 के शुरुवात में इस फैक्ट्री के अस्ततो का उले किया था लेकिन उन्हें ये पता नहीं चल सका था कि ये फैक्ट्री किस जगा पर मौजूद है लेकिन अब इसके बारे में पता चल गया है इसकी कई तस्वीरे भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है आपकी इस खबर को लेकर क्या राया है हमें कमेंट सक्षिन में लिखके जरूर बताईए बाकी देश और दुम्या की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे टीवी नाइन भारत वर्ष